और अब बात करेंगे अपने आप में अनोखे एक उपरेशन की इसकी सब लोग चर्चा कर रहे हैं बाकाइदा सरजरी हुई, ट्यूमर निकाला गया आप सोच रहे होंगे किसी इंसान का उपरेशन हुआ लेकिन ये सरजरी हुई एक तोते की बेटू नाम है इसका, बेटू की सरजरी की रिपोर्ट देखिए तोते का उपरेशन, बेटू की तिमारदारी तोते को ट्यूमर 6 महने से परिशान, गर्दन में 20 ग्राम का ट्यूमर तोते का वजन 98 ग्राम बेटू की तब्यत नासाज है तोते से याराना अजब होता है, गजब होता है मिठु मिया की मीठी बोली सुनकर तो तोते को पालने वाले कहते हैं मिठु मिया लाजवाब है ऐसा ही याराना सतना के एक परिवार का सतना के मुक्तियार गंज के रहने वाले चंद्रभान विश्कर्मा ने 12 साल से एक तोते को पाला है जिस तोते को ये लोग प्यार से बेटू कहते हैं अब इसी बेटू की हालत खराब हुई है घर वाले परिशान हो गए है दरसल सतना में एक अजब ओपरेशन हुआ है ये ओपरेशन हुआ है बेटू यानी तोते का पिछले 6 मैने से बेटू यानी तोता महराज की हालत ना सास थी ना तो कुछ खा पा रहे थे ना ही ठीक से आवाज निकल रही थी अब सवाल था कि आखिर तोते को हुआ क्या है जब डॉक्टर को दिखाया गया तो ये बात सामने आई है कि बेटू के गर्दन में गाठ है तोते की गर्दन में टूमर निकला जिस टूमर का एक ही लास था वो था ओपरेशन करीब दो घंटे तक सर्जरी चली तब जाकर 20 ग्राम का टूमर बहार निकला डॉक्टर की टीम ने तोते का ओपरेशन किया और तोते का ओपरेशन सक्सेस्फूल रहा तोते का कुल वजन है 98 ग्राम तोते को टूमर गर्दन की दाहिनी आग के नीचे हुआ था जो धीरे धीरे बढ़ रहा था अपने आप में ये अनोखा ओपरेशन था अब सर्जरी के बाद टूमर को आगे की जाज के लिए रिवा पशू चिकिसाले भेज दिया गया है यह मामला इस शेत्र में इस प्रकार के टूमर के सफल ओपरेशन का पहला मामला है जिससे अस्थानी चिकिसा जगत में भी हल चल है यह ओपरेशन सत्ना के चिकिसक ब्रसपती भारती डॉक्टर बालेंद्र सिंग और उनकी टीम ने किया जिसकी चर्चा सब लोग कर रहे हैं अब बेटू भी ठीक है और अपने तोते के ओपरेशन सक्सेस्फूल होने से उनके मालिक भी सत्ना में शिवेंद्र सिंग बगहेल के साथ बिरु रिपोर्ट न्यूज 18 मद्रपदेश 36 गड़